Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चल रही है जिसमें कि आपको कम्पलीट कोर्स कराया जा रहा है। तो दोस्तों हमारी उत्तराखण्ड जिला सीरीज चल रही थी। उत्तराखण्ड जिला सीरीज में हम लोग अध्ययन कर रहे थे अल्मोड़ा जनपद का। तो अल्मोड़ा जनपद का पहला पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और आज हमारा ये सेकंड पार्ट होने वाला है। और दोस्तों आपको एक बात और बताऊं, अल्मोड़ा जनपद की अधिकांश चीज़ें हम लोग पहले ही कवर कर चुके हैं। वो देखिए किस रूप में कर चुके हैं। देखिए एक हमारी आती है आंदोलन वाली सीरीज। जब हम लोग उत्तराखंड के आंदोलन पढ़ रहे थे तो बहुत सारे मैंने आपको उत्तराखंड के आंदोलन पढ़ाए थे। तो उत्तराखंड के आंदोलनों के दौरान जो भी आंदोलन अल्मोड़ा में हुए थे वो उस सीरीज के माध्यम से मैंने आपको कवर करवा दिए थे। तो जो भी आंदोलन हो चुके हैं, जो विद्रोह अल्मोड़ा में हुए थे, वो सब कुछ मैं आपको पहले ही करवा चुका हूँ, आपने वो लोग पढ़ लिए होंगे। उसके बाद देखिए ब्रिटिश काल में अल्मोड़ा में काफ़ी सारी गतिविधियाँ हुई थी, क्योंकि जब यहाँ पर ब्रिटिश जब यहाँ पर आते हैं, उनका जो केंद्र होता है कुमाऊं वाले क्षेत्र पर, तो सर्वप्रथम वो अल्मोड़ा में ही आते हैं। गोरखा काल में देखिए जो गोरखा जो होते हैं वो अपना केंद्र कहाँ बनाते हैं, अल्मोड़ा को ही बनाते हैं। तो वो सब चीज़ें गोरखा काल में हो, चाहे फिर वो ब्रिटिश काल में हो, चाहे वो चंद काल में हो, अल्मोड़ा से संबंधित अधिकांश चीज़ें हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। वो एक इतिहास का हिस्सा थी जो हमारी उत्तराखंड के इतिहास की सीरीज चली थी बहुत लंबी। उस उत्तराखंड के इतिहास में जो भी अल्मोड़ा से संबंधित, उत्तराखंड के इतिहास से संबंधित जो भी चीज़ें थी उनका हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अब देखिए अल्मोड़ा जो हमारी सीरीज चल रही है, यहाँ से भी हम लोग काफ़ी चीज़ें कवर करेंगे। उत्तराखंड के एग्जाम में अल्मोड़ा जनपद से भी काफ़ी प्रश्न आते हैं, तो उन सब चीज़ों को हम लोग यहाँ से कवर करते हुए चलेंगे। तो चलिए अल्मोड़ा जनपद हम लोग शुरू करते हैं। अल्मोड़ा जनपद का पहला पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, आज ही हमारा सेकंड पार्ट होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम लोग मेलों से। अल्मोड़ा जनपद में कौन कौन से मेले लगते हैं, बार बार दोस्तों पूछे भी गए हैं। पहला आता है देखिए श्रावणी मेला, कहाँ लगता है? अल्मोड़ा के जागेश्वर धाम में प्रतिवर्ष लगता है ये। देखिए यह मेला क्यों प्रसिद्ध है, देखिए यहाँ पर संतान प्राप्ति के लिए जो महिलाएं होती हैं, संतान प्राप्ति के लिए महिलाएं रात भर घी का दीपक हाथ में थामे पूजा अर्चना यहाँ पर करती हैं, तो ऐसी कुछ मान्यता भी है। श्रावणी मेले जो कि अल्मोड़ा के जागेश्वर धाम में प्रतिवर्ष लगता है। उसके बाद देखिए अगला आता है कौन सा मेला, सोमनाथ का मेला। रानीखेत के पास रामगंगा के तट पर लगता है। देखिए रामगंगा के तट पर यह लगेगा और कहाँ पर, रानीखेत के पास। रानीखेत हो, अल्मोड़ा हो, एग्जाम में कुछ भी आ जाए। देखिए वैसे जनपद से ही संबंध पूछा जाता है, जैसे कि सोमनाथ मेला कहाँ लगता है, तो अधिकांश देखिए पेपरों में यही देखा गया है, अल्मोड़ा आपके ऑप्शन में आएगा। जो अंदर जो जगह हम लोग घुसते हैं, मतलब राज्य हो, राज्य के अंदर जिला हो, जिले बहुत कम पूछे जाते हैं या उस स्थान विशेष का नाम बहुत कम पूछा जाता है, अधिकांश जो है उस जनपद का ही नाम पूछा जाएगा। तो देखिए सोमनाथ मेला रानीखेत के पास रामगंगा नदी के तट पर लगता है। देखिए इस मेले में थोड़ी सी खासियत बातें हैं, कुछ है जिनको कि आपको ध्यान में रखना है। देखिए इस मेले के पहले दिन रात्रि में सल्टिया मेला तथा दूसरे दिन ठुल कौतिक यानी कि बड़ा मेला। ठुल का मतलब क्या होता है, जो पहाड़ी भाषा होती है कुमाऊनी भाषा, ठुल कुमाऊनी हो गढ़वाली हो, कुमाऊनी में तो ठुल बोलते हैं, गढ़वाली का पता नहीं क्योंकि मैं तो कुमाऊं से ही संबंधित हूँ, गढ़वाली भाषा की उतनी नॉलेज मुझे है नहीं। हालांकि समानताएं बहुत ज़्यादा हैं गढ़वाली और कुमाऊनी भाषा में, फिर भी कुछ शब्दों में यहाँ पर अंतर है। तो जो ठुल का मतलब होता है बड़ा होता है, कुमाऊनी भाषा में ठुल का मतलब क्या होता है, बड़ा होता है। तो ठुल कौतिक लगता है।
और जिसमें पशुओं का क्रय विक्रय अधिक होता है। इस प्रकार से देखिए हम लोग बात करते हैं सोमनाथ मेले की, तो सोमनाथ मेले को हम लोग पशुओं के क्रय विक्रय से भी जोड़ सकते हैं, जोड़ सकते हैं नहीं जोड़ेंगे। एग्जाम में अगर ऐसा प्रश्न बनता है अल्मोड़ा के किस मेले में पशुओं का क्रय विक्रय अधिक होता है, तो देखिए सोमनाथ मेला में देखिए जैसे कि ठुल कौतिक जिस दिन लगता है सोमनाथ मेले में ही लग रहा है वो, उसी दिन क्या होता है पशुओं का क्रय विक्रय भी इसमें होता है। आपको यहाँ से ध्यान का रखना है। देखिए जो सल्टिया मेला होगा और ठुल कौतिक होगा, सल्टिया मेला इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। हो सकता है डायरेक्ट एग्जाम में प्रश्न बन जाए कि सल्टिया मेला कहाँ लगता है, तो आपको याद रखना है सल्टिया मेला कहाँ पर लगता है, ये लगता है रानीखेत के पास ही अल्मोड़ा में ही रामगंगा के तट पर, आपको इतना याद रखना है। फिर देखिए ठुल कौतिक के बाद क्या होता है, नान कौतिक। नान का मतलब क्या होता है छोटा, ठुल का मतलब बड़ा हो गया, नान का मतलब छोटा हो गया। तो ठुल कौतिक के बाद यहाँ पर नान कौतिक भी लगता है। तो ठुल कौतिक हो, नान कौतिक हो और सल्टिया मेला हो, ये सब कहाँ लग रहे हैं, सोमनाथ मेले में ही लगते हैं। ये सोमनाथ मेले में ही लगेंगे, उसी के भाग हैं। और कहाँ पर लगेंगे, अल्मोड़ा में, रानीखेत के पास। चलिए ठीक है। फिर देखिए अगला आता है गणनाथ का मेला, कहाँ पर लगता है, अल्मोड़ा में। इसमें भी संतान प्राप्ति की मान्यता प्राप्त है, जैसे कि मैंने आपको बताया महिलाएं रात भर घी का दीपक लिए खड़ी रहती हैं और कामना करती हैं संतान प्राप्ति की, तो गणनाथ मेले में भी ऐसी मान्यता है। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण ये मेला है। जो ये नाम है ना, गणनाथ का मेला हो, सोमनाथ का मेला हो, श्रावणी मेला हो, बार बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है। तो गणनाथ का मेला कहाँ पर लगेगा, अल्मोड़ा में। उसके बाद देखिए अगला आता है अनेरी या अग्नेरी का मेला, ये भी कहाँ लगता है, अल्मोड़ा में। नैथड़ा का मेला कहाँ लगता है, गेवाड़ घाटी अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए अगला मेला आता है स्यालदे बिखौती का मेला, द्वाराहाट अल्मोड़ा में लगता है। अल्मोड़ा जनपद के जो मेले हैं ना, बार बार दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं, तो सारे के सारे मेले यहाँ से महत्वपूर्ण रहेंगे, एक भी स्किप नहीं करना है। स्यालदा बिखौती का मेला कहाँ पर लगेगा, स्यालदे बिखौती का मेला द्वाराहाट अल्मोड़ा में। इस मेले का आरंभ कत्यूरी काल से माना जाता है। ऐसे प्रश्न बन जाते हैं, आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, बताइए इनमें से कौन सा मेले का आरंभ कत्यूरी काल से माना जाता है, तो स्यालदे बिखौती का मेला। फिर देखिए जो स्यालदे बिखौती का मेला है, यहाँ पर से कुछ प्रश्न महत्वपूर्ण रहेंगे। इस मेले में तीन दल होते हैं, कौन कौन से, आल, गरक और नौजूला। नौ जुलाई इस मेले में तीन दल होते हैं। ये द, ये तीन दल इस मेले के अवसर पर द्वाराहाट बाजार में स्थित ओढ़े को भेंटने की रस्म पूरी करते हैं। तो जो द्वाराहाट बाजार है उसमें एक रस्म होती है ओढ़े को भेंटने की रस्म। तो द्वाराहाट बाजार में ये तो तीन दल होंगे, आल, गरख और नौजुला, इस रस्म को पूरी करते हैं। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। आल गरख यहाँ से महत्वपूर्ण क्या रहेगा, आल गरख और न्योजुला, यहाँ से ऐसे प्रश्न बन सकता है, आल गरख और न्योजुला का संबंध किस मेले से है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, स्यालदे बिखौती के मेले से। फिर देखिए इस मेले के शुरू होने से पहले बाट पूजे, यानी कि देखिए पहाड़ी भाषा में जो कुमाऊनी भाषा है, कुमाऊनी हो गढ़वाली हो, उसमें देखिए बाट का मतलब होता है मार्ग या रास्ता, रास्ते का बोलते हैं बाट। तो बाटे पूजन यानी कि मार्ग पूजन होता है। और इस मेले के अवसर पर झोड़े व भगनौल गीत गाए जाते हैं। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, किस मे उत्तरा कुमाऊं के या अल्मोड़ा के किस मेले में स्यालदे बिखौती का नहीं, किस मेले में भगनौल गीत गाए जाएंगे या स्यालदे बिखौती। देखिए वैसे तो ऐसा प्रश्न नहीं बनेगा कि किस मेले के अवसर पर भगनौल गीत गाए जाते हैं, ये तो मेलों के अवसर पर ही भगनौल गीत गाया जाता है। स्यालदे बिखौती का मेला जो रहेगा वो प्रसिद्ध रहेगा।
पहली बात तो किस चीज़ के लिए? आल गरख और नजुला के लिए। दूसरी बात, इस मेले के अवसर पर झोड़े व भगनौल गीत गाए जाते हैं, ऐसा प्रश्न बन सकता है। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए अगला कौन सा आता है? अल्मोड़ा का नंदा देवी का मेला। देखिए वैसे तो जो नंदा देवी का मेला है वो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह में कई स्थानों पर मनाया जाता है, कुमाऊं में भी और गढ़वाल में भी। लेकिन जो सर्वाधिक जो मेला प्रसिद्ध है अल्मोड़ा का ही प्रसिद्ध है। तो अल्मोड़ा का नंदा देवी का मेला बहुत ही प्रसिद्ध है, आपको याद रखना है। फिर देखिए देघाट का मेला हो गया, मनीला का मेला, दूनागिरी का मेला, सब कहाँ लगते हैं? अल्मोड़ा में ही। बिनाथेश्वर का मेला कहाँ पर लगेगा? अल्मोड़ा में, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है बिनाथेश्वर का मेला। अगला आता है देखिए बगवाली पोखर का मेला, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आने वाले एग्जाम के लिए। बगवाली पोखर का मेला कहाँ पर लगता है? अल्मोड़ा में। फिर देखिए बगवाली पोखर का मेला, बगवाली पोखर एक स्थान है अल्मोड़ा में, वहीं पर ही मेला लगता है। गुड़ केदार का मेला, गुठ केदार का मेला, ये कहाँ पर लगता है? अल्मोड़ा में। प्रतिवर्ष नंदा देवी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये भी अल्मोड़ा में ही मनाया जाता है। अब देखिए जो बगवाली पोखर का जो मेला है ना, ये ये बगवाली पोखर का जो मेला है ये सरकार की सहायता से लगता है। ये वाला मेला बगवाली पोखर का जो मेला है सरकार की सहायता से लगता है। अधिकांश जो मेले होते हैं वो स्थानीय होते हैं, जो वहाँ के जो व्यक्ति होते हैं स्वयं ही उस मेले का आयोजन करते हैं। लेकिन कुछ मेले ऐसे भी होते हैं जिनका आयोजन सरकार करती है, उन्हीं में से बगवाली पोखर का मेला भी एक है। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए अगला आता है गोलजू महोत्सव, कहाँ पर होता है? चितई अल्मोड़ा में होता है। और मासी मेला कहाँ पर लगता है? अल्मोड़ा में ही लगता है। सालम रंग महोत्सव अल्मोड़ा, सल्ट में शहीद दिवस का मनाया जाता है पाँच सितंबर। देखिए जो सल्ट की क्रांति होती है, सालम की क्रांति होती है, खुमाड़ खुमाड़ में जो क्रांति होती है, सब कुछ मैं आपको पहले ही उत्तराखंड के आंदोलनों वाली सीरीज में पढ़ा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है उत्तराखंड के आंदोलन की, तीस पैंतीस मैंने आपको आंदोलन पढ़ाए थे उत्तराखंड के, आपको चैनल की प्ले में जाना है, आपको वहाँ से सारे के सारे एक हमारा मिलेगा उत्तराखंड के आंदोलन, उस वाले में आपको क्लिक करना है, उस फोल्डर में आपको वहाँ से उत्तराखंड में जितने भी आंदोलन हुए थे उन सबकी सीरीज प्राप्त हो जाएगी। फिर देखिए देखिए मैं आपको कोई भी चीज़ कराता हूँ ना, टॉपिक वाइज करवाता हूँ। अब देखिए मेरा ऐसा नहीं है कि अगर मैंने कोई टॉपिक शुरू किया तो उसको बीच से ही खत्म कर दूँ या फिर कोई दूसरा टॉपिक शुरू कर दूँ। उत्तराखंड की हमारी जिला सीरीज चल रही है तो पहले हम इसको कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम लोग अन्य टॉपिक की ओर जाते हैं। हमेशा से देखिए मेरा यही सिद्धांत रहा है, उत्तराखंड के आंदोलन हमारे चले थे तो हमने उत्तराखंड के आंदोलन ही पढ़े, चंदवंश चला तो चंदवंश ही हमने पढ़ा, पवार वंश हमारा चला तो पवार वंश ही हमने पढ़ा। तो एक चीज़ को अगर मैं शुरू करता हूँ उसको ख़त्म करके ही अगले टॉपिक की ओर बढ़ता हूँ। फिर देखिए हम लोग बात करते हैं प्रमुख संस्थान विभाग की। तो जीबी पंत पर्यावरण, जीबी पंत हिमालयी पर्यावरण एवं विकास संस्थान कहाँ पर है? तो कटारमल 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 कहाँ है? अल्मोड़ा में। दोस्तों कभी कभी क्या होता है ना, ये जो संस्थान है इनके जो स्थान है जहाँ पर अल्मोड़ा में स्थित हैं, ऐसे नाम पूछ लिए जाते हैं कि जीबी पंत हिमालयी पर्यावरण एवं विकास संस्थान कहाँ पर है? कटारमल अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है। Indian Institute of Ayurvedic for Drug Research कहाँ पर हो जाएगा? ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। ड्रग कंपोजिट रिसर्च यूनिट कहाँ पर हो जाएगा? रानीखेत अल्मोड़ा में। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। देखिए यहाँ पर से कुछ कन्फ्यूजन है बहुत सारे बच्चों में, तो उस कन्फ्यूजन को आप लोग दूर कर लीजिए। जो भी आपके मन में लगता है कि इस, इस ये विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से जहाँ तक आपको कोई डाउट होगा तो आपका डाउट आज क्लियर हो जाएगा। देखिए विवेकानंद, क्योंकि एक प्रश्न आ चुका है, ये प्रश्न जो आया था वो आया था कि विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना किसने की थी। तो यहाँ पर प्रश्न था बोसी सेन से कि इसकी स्थापना किसने की थी, बोसी सेन ने। ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में आ चुका है। अब देखिए यहाँ से महत्वपूर्ण क्या रहेगा, इसकी स्थापना को लेकर थोड़ा सा डाउट रहता है, तो उस डाउट को हम लोग क्लियर करेंगे। देखिए सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि वर्तमान में विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो ये है अल्मोड़ा में। अब देखिए अगर आपसे इसकी स्थापना का वर्ष पूछा जाए, इसकी विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब होती है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 1924 में डॉक्टर बोसी सेन के द्वारा इसकी स्थापना होती है। और कहाँ पर होती है, कोलकाता में। देखिए इसकी स्थापना जब हुई थी कोलकाता में हुई थी 1924 में। किसके द्वारा हुई थी, डॉक्टर बोसी सेन के द्वारा। तब इसका नाम क्या था, विवेकानंद लेबोरेटरी इसका तब नाम था, विवेकानंद लेबोरेटरी इसका उस समय नाम था 1924 में। फिर देखिए क्या होता है, अल्मोड़ा में इसको स्थान स्थानांतरित कब किया गया, 1936 में। देखिए किसी किसी किताब में आपने देखा होगा कि जो विवेकानंद पर्वतीय अनुसंधान संस्थान है, कृषि अनुसंधान संस्थान, इसके स्थापना वर्ष आपको 1936 ही मिलेगा। बहुत सारी किताबें उत्तराखंड की 1936 कई किताबों में आपको मिलेगा। तो बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं उनके मन में भ्रम की स्थिति बनी रहती है कि 1936 होगा या 1924 होगा। तो ये बात क्लियर है, 1924 में इसकी स्थापना होती है कोलकाता में बोसी सेन के द्वारा, और अल्मोड़ा में इसको लाया जाता है 1936 में। अगर एग्जाम में ऐसा प्रश्न बनता है कि विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान को उत्तराखंड में कब लाया गया या अल्मोड़ा में कब लाया गया, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 1936 में। और देखिए 1 अक्टूबर 1974 को इसका नाम पड़ता है, ये विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इसका नाम ये रखा गया था 1974 में। तो आप लोग समझ गए होंगे इस चीज़ को। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ पर हो जाएगा, तो ये अल्मोड़ा में हो जाएगा। रक्षा रक्षा कृषि शोध संस्थान आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा ये। रक्षा कृषि शोध संस्थान कहाँ पर है, अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए अगला टॉपिक आता है उरेडा का। उरेडा देखिए ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफ़ी बार दोस्तों एग्जाम प्रश्न आ चुका है। उरेडा की स्थापना देखिए होती है 2001 में और अल्मोड़ा में इसकी स्थापना की गई थी। वर्तमान में देखिए काफ़ी सारे मैं सोशल साइट्स पर देखता हूं तो इस प्रश्न पर काफ़ी वाद और विवाद की स्थिति बनी हुई है। उरेडा की स्थापना को लेकर वर्तमान में उरेडा कहाँ है, तो इस चीज़ को भी हम लोग थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करेंगे आज। पहले हम लोग जो यहाँ पर लिखा हुआ है उसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इस चीज़ को समझेंगे। देखिए सबसे पहले इसकी हम लोग बेसिक नॉलेज लेते हैं कि उरेडा क्या है, इसका कार्य क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको याद रखना है उरेडा की स्थापना कब हुई थी, ये होती है 2001 में। उसके बाद आपको क्या याद रखना है, उरेडा की फुल फॉर्म क्या है। ये दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बना बनता है कि उरेडा की फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए उत्तराखंड, यू से उत्तराखंड हो जाएगा, आर से क्या हो जाएगा रिन्यूएबल, ई से क्या हो जाएगा एनर्जी, डी से क्या हो जाएगा डेवलपमेंट, ए से क्या हो जाएगा एजेंसी। तो ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि उरेडा की स्थापना कब हुई थी और उरेडा की फुल फॉर्म क्या है। यह ऐसे प्रश्न बन जाएगा। उरेडा में से उरेडा में से ई की फुल फॉर्म बताओ, क्या हो जाएगी? एनर्जी। तो ऐसे भी प्रश्न बन जाते हैं। तो आपको फिलहाल फुल फॉर्म याद रखनी है, Uttarakhand renewable energy development agency, ये हो जाएगी उत्तराखंड उरेडा की फुल फॉर्म। चलिए ठीक है। फिर देखिए इस एजेंसी का कार्य क्या है कि उरेडा को जो स्थापित किया गया था इसका कार्य क्या है। इस एजेंसी की स्थापना राज्य में पुनर्नवीनीकरण तथा वैकल्पिक ऊर्जा स्रोतों के विकास एवं प्रचार प्रसार के लिए की गई थी। मतलब कि जो वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत हैं उनके विकास एवं प्रचार प्रसार के लिए इस एजेंसी की स्थापना की गई थी। इसका क्षेत्रीय कार्यालय सभी जिलों में है। चलिए ठीक है। फिर देखिए यह एजेंसी सौर तथा पवन ऊर्जा, सौर तथा पवन ऊर्जा के साथ साथ लघु जल विद्युत परियोजनाओं तथा वाटर मिल्स यानी घराट, देखिए घराटों को ही वाटर मिल्स ही बोला जाता है, जो पहाड़ों में होता है ना चक्की जिन्हें बोलते हैं उन्हें बोलते हैं पहाड़ी भाषा में घराट, उनको वाटर मिल्स ही बोलते हैं क्योंकि वो पानी से चलते हैं ना, पानी के द्वारा वो चलते हैं, इसलिए उनको वाटर मिल्स बोला जाता है। को भी अपग्रेड करने का कार्य करते हैं, जो कि घराट होते हैं और लघु जल विद्युत परियोजनाएं हैं उनको भी अपग्रेड करने का कार्य किसे सौंपा गया है? उरेडा को सौंपा गया है। फिर देखिए उरेडा द्वारा एक या दो मेगावाट तक की जल विद्युत परियोजनाओं का भी निर्माण किया जाता है। अगर एग्जाम में ऐसा प्रश्न बन जाए कि उरेडा कितने मेगावाट तक की जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण कर सकती है या उत्पादन कर सकती है, नहीं कितने जल विद्युत परियोजनाओं का निर्माण कर सकती है, तो एक या दो मात्र, बस इससे ऊपर नहीं, एक या दो मेगावाट तक की जल विद्युत परियोजनाओं का यह निर्माण कर सकती है। चलिए ठीक है, ये बात आप समझ गए होंगे उरेडा की स्थापना क्यों की गई थी, किस चीज़ के लिए की गई है। अब हम लोग बात करते हैं कि उरेडा, देखिए जिस समय अभी तक एक बात आपको ये समझना है, अभी तक जितने भी एग्जाम में प्रश्न बने हैं उरेडा के मुख्यालय से संबंधित, तो आपको याद रखना है अभी तक जो आयोग है उसने इसका सही उत्तर अल्मोड़ा ही माना है। अभी तक 2001 से लेकर जितने भी एग्जाम हुए हैं, 2020 हो चाहे 21 हो, अगर उसमें उरेडा का मुख्यालय पूछा गया है तो आयोग ने उसका सही उत्तर अभी तक अल्मोड़ा को ही माना है। आगे चेंज कर दें इस बात पे कुछ नहीं कर सकते, या तो आयोग को अल्मोड़ा वाला ऑप्शन हटाना पड़ेगा या फिर देखिए दूसरा ऑप्शन जो मैं आपको बताऊंगा। चलिए फिर समझते हैं पहले उस बात को, फिर इस बात को जारी रखेंगे। देखिए अब मैंने यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, उरेडा की वेबसाइट के अनुसार इसका मुख्यालय कहाँ पर है, पटेल नगर देहरादून में। ऐसा कहा जाता है कि दो हज़ार तेरह में, दो हज़ार तेरह में, दो हज़ार तेरह में एक उरेडा का सब डिवीज़न, मतलब कि यहाँ पर एक कार्यालय बनाया गया था और इसको बाद में 2013 में ही जो इसका मुख्यालय है वो पटेल नगर देहरादून में स्थानांतरित कर दिया गया था। ये बात उरेडा की साइट, अगर आप लोग उरेडा की वेबसाइट में जाएंगे ना तो वहाँ पर आपको ये पता लगेगी कि वर्तमान में जो उरेडा का मुख्यालय है वो, वो पटेल नगर देहरादून में ही है। हालांकि बहुत सारे बच्चों ने भी ये फोटो भेज रखी थी, जो उरेडा का जो मुख्यालय है उसका जो बैनर बना हुआ है उस बैनर की फ़ोटो भी बहुत सारे बच्चों ने नेट पर भेज रखी थी कि उरेडा का जो वर्तमान में जो मुख्यालय है वो पटेल नगर देहरादून में आ गया है। लेकिन आयोग अभी तक अल्मोड़ा को ही मान रहा है। अब देखिए आयोग या तो ये सोच रहा है कि जो उरेडा की स्थापना हुई थी अल्मोड़ा में हुई थी, इससे संबंधित ऐसा प्रश्न बनता नहीं है। प्रश्न यही बनता है कि उरेडा का मुख्यालय कहाँ पर है, तो अल्मोड़ा में उरेडा का मुख्यालय है।
अब देखिए, अब आपको यहाँ पर से ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। अगर आपके ऑप्शन में अल्मोड़ा आपको नहीं मिलता है तो आप लोग देहरादून की तरफ जा सकते हैं। बाकी देखिए, अभी तक तो जो आयोग इसका सही उत्तर मानता है अल्मोड़ा ही मान रहा, मान रहा है, और इसका मुख्यालय तो देहरादून में कई टाइम पहले आ चुका है। जब इसका मुख्यालय देहरादून में आ गया उसके बाद भी कई सारे एग्जाम हुए और आयोग ने इसका सही उत्तर अल्मोड़ा को ही माना। तो इस प्रकार से आप इस चीज़ को समझ गया होंगे कि आपको किसके मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग वहाँ पर चलना है। तो उरेडा की वेबसाइट के अनुसार जो उरेडा का मुख्यालय रहेगा वो कहाँ पर रहेगा, पटेल नगर देहरादून में। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये उरेडा की वेबसाइट कह रही है, मतलब सरकारी तौर पर ही दिखाया गया है भाई, ये मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये वेबसाइट के अनुसार कह रहा हूँ। और वर्तमान में स्थिति भी ये देहरादून में ही है। अगर कोई देहरादून में रह रहा है तो ज़रूर एक बार कमेंट करे और बाकी जो बच्चे हैं उनको भी इस चीज़ को बताए। चलिए ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय कहाँ पर है? कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय कहाँ पर है? रानीखेत में। ये दोस्तों काफ़ी बार एग्जाम में प्रश्न बन भी चुका है कि कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय कहाँ पर है, तो रानीखेत में है। और रानीखेत कहाँ पर है? रानीखेत है अल्मोड़ा में। देखिए मैंने आपसे पहले भी कहा था जी, जो कुमाऊं रेजिमेंट है और जो गढ़वाल रेजिमेंट है, इनकी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, इनको मैं आपको डिटेल से पढ़ाऊंगा। फिलहाल ये यहाँ पर इनका मुख्यालय स्थित है, ये बात आप लोग याद रख लीजिए। थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय कहाँ पर हो जाएगा? रानीखेत अल्मोड़ा में। देखिए मई 1948 से, एक बात आपको ये समझनी है, देखिए 1945 में कुमाऊं रेजिमेंट की स्थापना होती है। जिस समय इसकी स्थापना होती है तो इसकी स्थापना होती है आगरा में, ये बात आपको पता होनी चाहिए। कुमाऊं रेजिमेंट की स्थापना कब होती है? 1945 में। कहाँ पर होती है? आगरा में। कुमाऊं रेजिमेंट के मुख्यालय को आगरा से रानीखेत यानी कि अल्मोड़ा में कब स्थानांतरित किया गया? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मई 1948 में। चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये है अल्मोड़ा में। 1979 में इसकी स्थापना होती है। देखिए कौसानी स्थित सुमित्रानंद पंत के निजी आवास तथा खूंट यानी कि अल्मोड़ा स्थित गोविंद बल्लभ पंत के आवास को इस संग्रहालय से जोड़ा गया है। तो ये हो सकता है ऐसा प्रश्न एग्जाम में बन जाए, इसलिए मैंने यहाँ पर इस टॉपिक को रखा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं इसको, या नहीं भी याद करेंगे कोई बड़ी बात नहीं है, बस आपकी जानकारी के लिए मैं मैंने ये बात यहाँ पर लिखी है कि जो सुमित्रानंद पंत हैं और जो गोविंद बल्लभ पंत हैं उनके आवास को इस संग्रहालय से जोड़ा गया है। 1979 में स्थापना होती है। इसका स्थापना वर्ष दोस्तों आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहेगा इसका स्थापना वर्ष। फिर देखिए यहाँ पर से एक दो बातें और जान लेते हैं। मौर्य, जो मौर्य काल रहा था, शुंग काल रहा था, कुषाण काल रहा था, गुप्त काल रहा था, कुणिंद काल रहा था, पौरव वंश रहा था, कत्यूरी जो शासक रहे थे उनके शासन काल से संबंधित जो भी शोध चलते हैं ना, वो इसी संग्रहालय में होते हैं, ये वाले संग्रहालय में। तो अगर ऐसा प्रश्न बन जाए शुंग, मौर्य, कुषाण, गुप्त, कुणिंद, पौरव, कत्यूरी शासनकाल से संबंधित शोध के लिए किस संग्रहालय की स्थापना की गई है या वो संग्रहालय कहाँ पर है, तो अल्मोड़ा में है। उसका नाम क्या है? पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय। कहाँ पर स्थित हो जाएगा? अल्मोड़ा में। 1979 में इसकी स्थापना की गई थी।
चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? मोहान अल्मोड़ा में। फिर देखिए उदय उदय शंकर नृत्य अकादमी कहाँ पर है? ये है अल्मोड़ा में, 2003 में इसकी स्थापना की गई थी। इंपोर्टेंट है, याद रखेंगे, इसका स्थापना वर्ष पूछा जाता है, उदय शंकर नृत्य अकादमी। चलिए ठीक है, फिर देखिए नाट्य एवं संगीत अकादमी कहाँ पर है? तो ये फलसीमा अल्मोड़ा में है, 2002 में इसकी स्थापना होती है। देखिए ये एक भी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है फलसीमा से संबंधित, और 2002 में इसकी स्थापना होती है अल्मोड़ा में। लोक कला संस्थान कहाँ पर है? तो ये भी अल्मोड़ा में है। राज्य में आकाशवाणी केंद्र केंद्र कहाँ पर है? देखिए उत्तराखंड में दो आकाशवाणी केंद्र हैं, ये दोनों ही आपको याद रखने हैं। पौड़ी वाले जनपद में मैंने आपको बताया था कि राज्य में दो आकाशवाणी केंद्र हैं, कौन कौन से हैं? अल्मोड़ा और पौड़ी में आकाशवाणी केंद्र हैं। उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए औद्योगिक क्षेत्र की हम लोग बात करते हैं। देखिए कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री कहाँ पर है? रानीखेत में। इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कहाँ पर है? मोहान अल्मोड़ा में। Indian Institute of Indian Institute of Ayurvedic for Drug Research कहाँ पर है? ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। फिर देखिए ये तो होगी हमारी औद्योगिक क्षेत्र की बात। यहाँ पर देखिए और, और कुछ हम लोग जानते हैं छोटा मोटा जो उद्योग है उसके बारे में। अल्मोड़ा में ये बड़े उद्योग हो जाएंगे ना, ये वाले, ये बड़े उद्योग हो जाएंगे। और छोटे उद्योग देखिए अल्मोड़ा में टमटा समुदाय के लोग धातु बर्तन व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। जो अल्मोड़ा में जो टमटा समुदाय के जो लोग हैं वो जो धातु यानी कि जो बर्तन वर्तन होते हैं उस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। तो ये दोस्तों अगर ऐसा प्रश्न बनता है कि अल्मोड़ा में किस समुदाय के लोग धातु व्यवसाय या बर्तन व्यवसाय से जुड़े हुए हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? टमटा समुदाय। फिर देखिए अल्मोड़ा के बाड़ेछीना गांव में पुष्प उद्योग फैला हुआ है। अल्मोड़ा के बाड़ेछीना जो वहाँ का एक गांव है उस गांव में पुष्प उद्योग फैला हुआ है। तो ऐसा प्रश्न बन सकता है कि अल्मोड़ा का कौन सा गांव पुष्प उद्योग के लिए प्रसिद्ध है या कि पुष्प पुष्प उद्योग के लिए जाना जाता है, तो अल्मोड़ा का बाड़ेछीना गांव। ताम्र नगरी देखिए अल्मोड़ा को ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है। देखिए अल्मोड़ा को ताम्र नगरी के नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर पहले तांबे की चीज़ें बहुत बना करती थी, तांबे की चीज़ें यहाँ पर बहुत बना करती थी। और वर्तमान में वैसे कम हो गया है प्रचलन तांबे की चीज़ों का, थोड़ा महंगा भी पड़ता है ये, लेकिन वर्तमान में काफ़ी कम हो गया है। लेकिन पुराने समय में तांबे की चीज़ें बहुत यहाँ पर चला करती थी और यहाँ से बहुत सारा निर्यात भी यहाँ से अल्मोड़ा से किया जाता था, अल्मोड़ा से, तो इसलिए अल्मोड़ा को ताम्र नगरी कहा जाता है। अब देखिए टमटूड़ा शिल्प व्यवसाय जुड़े हुए हैं, टमटूड़ा एक जगह का नाम भी है और टमटूड़ा जो हो जाएंगे शिल्प व्यवसाय जुड़े हुए हैं। जो तांबे का जो वो होता है शिल्प व्यवसाय, उससे टमटूड़ा से संबंधित टमटूड़ाओं को जो है, जो टमटूड़ा जो हो जाएंगे, अगर एग्जाम ऐसा प्रश्न बनता है कि शिल्प व्यवसाय तांबे से किस क्षेत्र को या किस किन को जोड़ा गया है, तो टमटूड़ा जो हो जाएंगे वो शिल्प व्यवसाय या तांबे से जुड़े हैं। चलिए ठीक है, तांबा व्यवसाय से हम लोग कह सकते हैं। उसके बाद देखिए राज्य में पौड़ी तथा अल्मोड़ा की ऊनी ऊनी सालें प्रसिद्ध हैं। ये दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न रहेगा कि राज्य में ऊनी सालों के लिए प्रसिद्ध जनपद कौन कौन से हो जाएंगे, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पौड़ी और अल्मोड़ा। उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड का गठन कब किया गया था? तो 2004 में। कहाँ पर किया गया था? अल्मोड़ा में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आने वाले एग्जाम के लिए, उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड का गठन 2004 अल्मोड़ा में।
चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं खनिज संपदा की। खनिज संपदा की देखिए तांबा देखिए अल्मोड़ा के झिरौली गांव के समीप फलमंती पहाड़ी श्रेणी में यहाँ पर पाया जाएगा अल्मोड़ा क्षेत्र में तांबा। कहाँ कहाँ पर? झिरौली और साथ ही साथ में फलमंती पहाड़ी श्रेणी में। चलिए ठीक है। चांदी कहाँ पाया जाएगा? चांदी देखिए उत्तराखंड के तेरह जिले हैं, इन तेरह जिलों में से उत्तराखंड में मात्र एक ही जिले में वो है अल्मोड़ा, जहाँ पर कि चांदी पाया जाएगा। तो राज्य में सिर्फ अल्मोड़ा जनपद में ही चांदी पाया जाता है। चलिए ठीक है। अब देखिए उसके बाद क्या आता है, चूना। चूना देखिए, चूना वैसे तो अल्मोड़ा के दाना पानी और चौखुटिया क्षेत्र में मिलता है, लेकिन जो चूने के लिए जो उत्तराखंड में प्रसिद्ध जगह है वो देहरादून। देहरादून में सबसे ज़्यादा कहाँ पर? मंसूरी में। तो चूना के लिए अधिकांश अगर प्रश्न ऐसा बनता है उत्तराखंड में चूना या चूना जो है, जो खनिज है उसके लिए प्रसिद्ध जगह कौन सी है या उसके भंडार सर्वाधिक कहाँ हैं, तो मसूरी क्षेत्र में ही पाया जाता है सर्वाधिक। और देखिए एक बात आपको यहाँ से और जाननी है, अल्मोड़ा में जो चूना का जो रहेगा वो कहाँ पर रहेगा? दाना पानी व चौखुटिया क्षेत्र में। अब देखिए ब्रिटिश काल जब हमने पढ़ा था ना, ब्रिटिश काल में हमने चाय से संबंधित काफ़ी चीज़ें पढ़ी हुई थी, अल्मोड़ा भी उसमें आया था चाय से संबंधित। तो देखिए अट्ठारह सौ चौंतीस में क्या होता है, अट्ठारह सौ चौंतीस में ब्रिटिश काल में अठारह सौ चौंतीस में बेंटिक के समय चाय कमेटी का गठन होता है। कब? अठारह सौ चौंतीस में। ये सब कुछ हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। ब्रिटिश काल में चाय कमेटी का गठन बेंटिक ने कब किया था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा अठारह सौ चौंतीस में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। उसके बाद देखिए अगला खनिज आता है एस्बेस्टास। देखिए ये भी मात्र दो जनपदों में पाया जाता है, कौन कौन से? अल्मोड़ा और पौड़ी में। ग्रेफाइट सीसा भी अल्मोड़ा में पाया जाता है। बाकी देखिए छोटे छोटे खनिज तो कुछ कुछ मात्रा में बहुत सारे पाए जाते हैं, जहाँ से वो प्रश्न एग्जाम में बनते नहीं हैं। जिन खनिजों के भंडार ज़्यादा हैं या जिन खनिजों का यहाँ पर, जैसे कि मैंने आपको बताया ना चांदी, चांदी सिर्फ और सिर्फ राज्य में अल्मोड़ा में ही मिलता है, तो ऐसे प्रश्न महत्वपूर्ण रहते हैं। या जिन खनिजों का भंडार अत्यधिक मात्रा में होता है तो उन खनिजों के बारे में पूछा जाता है। बाकी छोटी छोटी मात्रा में तो बहुत सारे खनिज रहेंगे, किसी किसी खनिज का अनुमान भी लगता है, तो वो प्रश्न एग्जाम में नहीं बनते हैं। बस जो बड़े खनिज रहेंगे, बड़ी भंडार की मात्रा रहेगी, वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। अब देखिए जो टॉपिक वाइज जो हम लोग चीज़ें पढ़ रहे थे वो आपकी समाप्त होती हैं। अब देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं ना जो टॉपिक में नहीं आ पाती है, मतलब वो एक या दो लाइन की ही चीज़ें हैं, उनके लिए हम अलग-अलग टॉपिक क्या लिखें वो सब चीज़ें मैंने यहाँ पर मिक्स कर दी हैं। अब बहुत सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर से मिक्स में पढ़ने वाले हैं। ऐसे प्रश्न जिनके टॉपिक नहीं हैं उनको हम लोग मिक्स में पढ़ लेंगे। और यहाँ से दोस्तों जो मिक्स वाला जो हमारा पोर्शन रहेगा बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। चलिए ठीक है, देखिए दनपुरिया बोली, सबसे पहले कुछ बोलियों की हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर से लेकर यहाँ तक बोलियों की हम लोग बात करेंगे। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बोलियों की। दनपुरिया बोली कहाँ पर बोली जाती है, तो दानापुर का जो क्षेत्र है उत्तरी भाग, दानापुर का जो उत्तरी भाग है अल्मोड़ा में, वहाँ पर दनपुरिया बोली बोली जाती है। तो दनपुरिया बोली कहाँ पर बोली जाएगी, अल्मोड़ा के दानापुर भाग में। पछाई बोली देखिए कहाँ बोली जाती है, अल्मोड़ा जिले के दक्षिणी भाग में, जो अल्मोड़ा जिले का जो दक्षिणी भाग रहेगा वहाँ पर पछाई बोली बोली जाती है। उसके बाद देखिए अगली आती है खसपरजिया बोली, बारह मंडल व दानापुर के आसपास के क्षेत्र में, कहाँ पर बोली जा रही है, अल्मोड़ा में। गंगोई देखिए, गंगोली यानी कि थोड़ी बहुत पिथौरागढ़ में, थोड़ी बहुत अल्मोड़ा में, पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा दोनों ही हिस्सों में आ रही है गंगोई बोली। चलिए ठीक है।
उसके बाद यही कौन सी आती है? चौगरकिया, काली कुमाऊं यानी कि चंपावत से लेकर अल्मोड़ा तक, मतलब कि कुछ चंपावत में ही बोली जाएगी और कुछ मात्रा में ये अल्मोड़ा में भी बोली जाएगी, यानी कि इतनी सारी बोलियों का संबंध यहाँ पर अल्मोड़ा जनपद से है। और देखिए एक बात और, ये जो बोलियाँ हैं ना, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो भी हमारे टॉपिक रहेंगे, बोलियों वाले टॉपिक हो या रेजिमेंट वाले टॉपिक हो या अन्य भी जो जो एक पत्रकारिता की बहुत डिमांड है, बहुत सारे कमेंट आते आते रहते हैं पत्रकारिता वाला की जो टॉपिक है उसको कंप्लीट करवाओ, तो इन टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे। क्योंकि देखिए अभी यहाँ पर हम अल्मोड़ा के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो अल्मोड़ा के अंदर जो जो बोलियाँ बोली जा रही हैं, एक बार हम उन चीज़ को जान लेते हैं। जब हम लोग बोलियों वाला चैप्टर अलग से पढ़ेंगे तो ये चीज़ें आपको और भी बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। तो जितने भी हमारे टॉपिक बचे हैं छोटे मोटे, जो हमारी उत्तराखण्ड जिला सीरीज खत्म हो जाएगी उसके बाद हम इन्हीं पर चर्चा करेंगे, इन्हीं पर हम लोग बात करेंगे। चलिए ठीक है। उसके बाद देखिए फोर्ट मायरा किला और लाला बाजार कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। कुड़िंद मूर्तियों व मुद्राओं का मुद्राओं का संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये भी अल्मोड़ा में ही है। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा फोर्ट मायरा। इस फोर्ट मायरा किला की अभी मैं आगे जाके चर्चा करूंगा, इस पर थोड़ी सी बात आपको बताऊंगा। फिलहाल आप लोग याद रखिए फोर्ट मायरा किला कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। और लाला बाजार कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। कुणिंद मूर्तियों व मुद्राओं का संग्रहालय कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। Simtola, Mohan Joshi park, bright and corner, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? अल्मोड़ा में। गिरिजा किशोर जोशी संग्रहालय कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। गिरिजा किशोर जोशी संग्रहालय कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। उसके बाद देखिए डियर पार्क और रामकृष्ण मिशन कहाँ पर है? तो ये भी कहाँ पर हो जाएंगे? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। उसके बाद देखिए पंडित गोविंद बल्लभ पंत का जन्म स्थल कहाँ पर है? ये कई बार दोस्तों एग्जाम प्रश्न आ चुका है। वैसे तो देखिए हम लोग जो उत्तराखंड की जितनी भी विभूतियां हैं उन सबको हम लोग पढ़ेंगे सीरीज के माध्यम से। एक सीरीज हम लोग चलाएंगे। उत्तराखंड में जितनी भी ऐसी विभूतियां हैं, जितने भी महान व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं, उन सब की हम लोग एक सीरीज चलाएंगे। एक एक व्यक्ति के बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। फिलहाल यहाँ पर से ये प्रश्न काफ़ी बार बन चुका है कि पंडित गोविंद बल्लभ पंत का जन्म स्थान कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? खूट ग्राम अल्मोड़ा में, और अठारह सौ सतासी इनका जन्म दिवस आपको याद रखना है। फिर देखिए मंदिरों की नगरी और मीठी मूलियों का क्षेत्र किसे कहा जाता है? द्वाराहाट को। द्वाराहाट को ही हिमालय की द्वारिका भी कहा जाता है। मंदिरों की नगरी, मीठी मूलियों का क्षेत्र या फिर हिमालय की द्वारिका किसे कहा जाएगा? द्वाराहाट को। जालना, खुमानी, सेब, नाशपाती, आड़ू, आलू बुखारा आदि फलों फलों के लिए ये प्रसिद्ध है। यहाँ फलों के उद्यान भी काफ़ी सारे हैं यहाँ पर, तो आपको याद रखना है जो जालना रहेगा वो कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। और फलों फलों उद्यानों के लिए ये काफ़ी प्रसिद्ध है। हरिया पर्वत कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। रुद्रधारी झरना कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। धोकाने वाटरफॉल, धोकाने वाटरफॉल कहाँ पर है? अल्मोड़ा व नैनीताल के बीच में। चलिए ठीक है।
फिर देखिए अगला आता है पांडुखोली गुफा। इस पांडुखोली गुफा को त्र्यंबक गुफा के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए त्र्यंबक गुफा पूछे या पांडुखोली गुफा पूछे, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है। फिर देखिए पनार व मनान घाटी, सिमलखेत घाटी, कोरोमंडल घाटी। कोरोमंडल तो देखिए भारत के संबंध में आप लोग देखेंगे एक आता कोरोमंडल, एक आता मालाबार। कोरोमंडल और मालाबार अलग अलग हैं, भारत के क्षेत्र में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट पर स्थित हैं। लेकिन उत्तराखंड में देखिए कोरोमंडल घाटी एक हमको कहाँ पर मिलती है? अल्मोड़ा में भी मिलती है। मारा मालाबार जो रहेगा केरल में रहेगा और कोरोमंडल कहाँ पर रहेगा? तमिलनाडु में। ये कई काफ़ी बार एग्जाम में आ भी चुका है। उसके बाद देखिए सोमेश्वर घाटी, ये भी कहाँ पर हो जाएगी? अल्मोड़ा में। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। उसके बाद देखिए रायला कोट का किला कहाँ पर है? तो ये अल्मोड़ा में है। सिमतोला, मारतोला, मटेला, ये सब पर्यटन स्थल कहाँ पर हो जाएंगे? अल्मोड़ा में हो जाएंगे। थाना बाजार, पटाल बाजार, लाल बाजार, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? अल्मोड़ा में हो जाएंगे। मनीला, देखिए मानिला या मनीला कहें, पर्यटन स्थल कहाँ पर है उत्तराखंड में? तो ये है रानीखेत अल्मोड़ा में ही। इंपॉर्टेंट रहेगा, मानिला पर्यटन स्थल कहाँ पर है? अल्मोड़ा में, रानीखेत में। मानिला पर्यटन स्थल रानीखेत में ही है और रानीखेत कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए अगला आता है बिनसर पर्यटन स्थल। बिनसर पर्यटन स्थल इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। देखिए द्वाराहाट का पुराना नाम क्या है? द्वाराहाट का जो पुराना नाम रहेगा वो क्या रहेगा? लखनपुर। कुमाऊं का खजुराहो किसे कहा जाएगा? तो कुमाऊं का खजुराहो द्वाराहाट को कहा जाता है। महाअवतार बाबा की गुफा कहाँ पर है? तो ये भी द्वाराहाट में है। मजखाली पर्यटन स्थल कहाँ पर हो जाएगा? तो ये रानीखेत में है। आठ मंजिला पार्किंग स्थल कहाँ पर है? तो ये अल्मोड़ा में ही है। ये ऐसे प्रश्न दोस्तों कभी कभी बन जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। आठ मंजिला पार्किंग स्थल कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। उसके बाद देखिए अगला आता है क्या? अल्मोड़ा में अल्मोड़ा में गगास नदी के तट पर नौ कोनों वाला गोल्फ मैदान है, जिसका निर्माण 1920 में हुआ था। स्थानीय नाम देखिए इसका उपट, इसका स्थानीय नाम है, उपट नाम से भी इसको जाना जाता है। तो अगर ऐसा प्रश्न बनता है कि कुमाऊं क्षेत्र में नौ कोनों वाला गोल्फ का मैदान कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अल्मोड़ा में गगास नदी के तट पर, जिसका निर्माण 1920 में हुआ था। चलिए ठीक है। फिर देखिए अगला आता है एच एन बी स्टेडियम कहाँ पर है? ये अल्मोड़ा में है। और देखिए भालू बांध रानीखेत में एक कृत्रिम डैम है जो 1903 में बना। देखिए इसको स्वर्ण लता ताल के नाम से वर्तमान में जाना जाता है, या हम लोग कह सकते हैं वर्तमान में इसको स्वर्ण लता ताल के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर एग्जाम में ऐसा प्रश्न बने कि भालू बांध या भालू डैम या स्वर्ण लता ताल कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? रानीखेत में, जो कि एक कृत्रिम डैम है, 1903 में इसका निर्माण हुआ। चलिए ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है आंदोलन या विद्रोह। आंदोलन या विद्रोह मैंने यहाँ पर इसलिए लिखा हुआ है ताकि आपको पता चल सके जो भी अल्मोड़ा क्षेत्र में आंदोलन हुए थे उनको हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिखा हुआ उड्यार। देखिए जो उत्तराखंड का प्रागैतिहासिक काल था, उत्तराखंड का आद्य ऐतिहासिक काल था, वहाँ पर हमने लाखू गुफा, ल्वेथाप गुफा, फलसीमा।
कसार देवी, इन चीज़ों के बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ चुके हैं पहले ही। उडियार जितने भी अल्मोड़ा में आते हैं ना, प्रागैतिहासिक काल की चीज़ें हो या फिर आद्य ऐतिहासिक काल की चीज़ें हो, तो लाखों गुफा, लोथा गुफा, फल सीमा, सब कुछ हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। तो इन चीज़ों को दोबारा डिस्कस करके फ़ायदा ही नहीं है। पूरी डिटेल में मैं मैंने ये चीज़ आपको बताई थी, एक लाइन में नहीं, पूरी डिटेल में क्या क्या चीज़ें वहाँ से मिली हैं, क्या क्या उपकरण वहाँ से मिले हैं, किसने उन चीज़ों की खोज करी, तो सब कुछ मैं आपको पूरी डिटेल से उत्तराखंड के आद्य ऐतिहासिक काल, उत्तराखंड का प्रागैतिहासिक काल, उसमें सब कुछ पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को। अगर आपने अभी तक तो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए। उत्तराखंड का इतिहास करके एक आपके सामने फोल्डर आएगा हमारी प्लेलिस्ट में, वहाँ पर से आपको ये सब कुछ चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए ठीक है। फिर देखिए जो उत्तराखंड में जो आंदोलन हुए थे, सालम की क्रांति हो, सल्ट की क्रांति हो, खुमाण क्रांति हो, या स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित जो भी आंदोलन थे, जो भी यहाँ पर विद्रोह हुए, उन सबको हम लोग पढ़ चुके हैं पहले ही, तो वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। फिर देखिए अल्मोड़ा में कुमाऊं रामलीला की शुरुआत कब होती है? 1860 में। किसके द्वारा? देवीदत्त जोशी के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि अल्मोड़ा में कुमाऊं रामलीला की शुरुआत कब होती है? 1860 में देवीदत्त देवीदत्त जोशी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि कुमाऊं में होने वाली जो रामलीला है वो अल्मोड़ा शैली की ही है। जो कुमाऊं में जो रामलीला होती है ना, तो वो अल्मोड़ा शैली की है। अब अल्मोड़ा शैली की है तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि अल्मोड़ा में कुमाऊं रामलीला की शुरुआत कब से होती है, तो वो होती है 1860 में देवीदत्त जोशी के द्वारा। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए डोल आश्रम, हालांकि ये पिछली वाली वीडियो मैंने आपको बताया था डोल आश्रम कहाँ है, बस वहाँ से मैंने आपको सिर्फ इतना ही बताया था कि डोल आश्रम कहाँ है, बस आपको याद करने के लिए मैंने वहाँ पर लिख दिया था। अब देखिए थोड़ी सी बातें इसके बारे में और जान लेते हैं। जो डोल आश्रम है वो योगा के लिए भी जाना जाता है, याद रखेंगे इसको, योगा के लिए भी डोल आश्रम को जाना जाता है। अल्मोड़ा में ही है डोल आश्रम। इसकी स्थापना किसने की थी? तो योगी कल्याण दास के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी 1990 में। अब देखिए इसको कभी-कभी किसी-किसी किताब में आपको ऐसे देखने को मिलेगा, डोल कल्याणी आश्रम कहाँ है या कल्याणी डोल आश्रम कहाँ है। तो अगर भी ऐसे एग्जाम में प्रश्न बन जाता है कि डोल कल्याण आश्रम कहाँ है, तब भी आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, फिर देखिए और जान लेते हैं कुछ बातें। चंपानौला, रानीधारा, कपीना, धारानौला, डूंगाधारा, चिलियानौला, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? ये सारे के सारे नौले जो हैं वो कहाँ पर हो जाएंगे? अल्मोड़ा में। उसके बाद देखिए उत्तराखंड में 1815 को स्थापित प्रथम डाक प्रणाली। देखिए ये प्रश्न आ भी चुका है, उत्तराखंड में प्रथम डाक प्रणाली कब स्थापित हुई थी? 1815 में हुई थी। कहाँ से कहाँ के बीच में, ये प्रश्न ये पूछा था, कहाँ से लेकर कहाँ तक प्रथम जो डाक प्रणाली थी उत्तराखंड की ब्रिटिश काल में जो शुरू होती है, ये कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी या कहाँ से कहाँ तक इसको चलाया गया था उस टाइम पे? तो अल्मोड़ा से श्रीनगर, ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में आ चुका है, अल्मोड़ा से श्रीनगर 1815 आपको डेट याद रखनी है, कहाँ से कहाँ तक चली, अल्मोड़ा से श्रीनगर। फिर देखिए फालदा कोट दुर्ग कहाँ पर है? तो फालदा कोट दुर्ग कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है।
उसके बाद देखिए स्वामी विवेकानंद तीन बार अल्मोड़ा आते हैं। प्रथम बार आते हैं 1890 में तथा कसार देवी गुफा जो अल्मोड़ा में है वहाँ पर इन्होंने तपस्या की थी। देखिए पहली बार आए थे 1890 में, दूसरी बार आते हैं अठारह सौ सतानवे में, तीसरी बार आते हैं अठारह सौ अट्ठानवे में। और देखिए काकड़ी घाट एक जगह है, स्वामी विवेकानंद को काकड़ी घाट में एक पीपल का वृक्ष है, तो काकड़ी घाट में पीपल के वृक्ष के नीचे भी इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो काकड़ी घाट में भी आए थे और वहीं पर पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो विवेकानंद अल्मोड़ा कितनी बार आते हैं? तीन बार। प्रथम बार कब आते हैं? 1890 में। और अंतिम बार कब आते हैं? 1890 में। तीन बार कब आएंगे? 1890, सतानवे और अट्ठानवे में। चलिए ठीक है। फिर देखिए गेवाड़ क्षेत्र की हम लोग बात कर लेते हैं। गेवाड़ क्षेत्र व गेवाड़ घाटी, गेवाड़ क्षेत्र व गेवाड़ घाटी कहाँ पर हो जाएगी? तो ये हो जाएगी अल्मोड़ा में, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अब देखिए लाल मंडी किला, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था ना फोर्ट मायरा किला, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए इसके बारे में थोड़ी हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि लाल मंडी किला, इसे फोर्ट मायरा किला भी कहा जाएगा। और यहाँ से एक नाम और आता है लॉर्ड हेस्टिंग्स, इससे भी इसको हम लोग लोग जोड़ेंगे। हालांकि आपको पढ़ा चुका हूँ मैं ये लॉर्ड हेस्टिंग्स और फोर्ट मायरा, ये सब कुछ मैं आपको पढ़ा चुका हूँ ब्रिटिश काल में। अगर आपने नहीं पढ़ा है एक बार फिर से इसको समझ लेते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, बस कुछ बातें आपको बताऊँगा। देखिए लाल मंडी किला, इसे फोर्ट मायरा किला भी कहा जाता है। कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में। किसने बनाया था? बालू कल्याण चंद्र या कल्याण चंद तृतीय ने इसको बनाया था। कब? पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। इतनी बात आपको याद रखनी है। अब देखिए क्या होता है, लॉर्ड हेस्टिंग्स होता है। देखिए पहले तो आपको ये समझना है, एक होता है वारेन हेस्टिंग्स, एक होता है लॉर्ड हेस्टिंग्स। वारेन हेस्टिंग्स कौन था? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जब बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, तो उसके तहत बनने वाला जो पहला गवर्नर जनरल था वो कौन था बंगाल का? वो था वॉरेन हेस्टिंग्स। ये तो बात हो गई थी सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी की बात। लेकिन एक आता है लॉर्ड हेस्टिंग्स। लॉर्ड हेस्टिंग्स कब आता है? अठारह सौ चौदह ईस्वी ईस्वी के आसपास में। वो चलता है तुम्हारा अठारह सौ बीस, इक्कीस, बाईस, लंबा चलता है थोड़ा, दस दस बारह वर्ष के बीच में इसका कार्यकाल चलता है। तो लॉर्ड हेस्टिंग्स देखिए आता है। तो अब क्या होता है अठारह सौ चौदह में, देखिए इस लॉर्ड हेस्टिंग्स का एक नाम होता है, उस क्या होता है? मायरा। सब कुछ पढ़ा चुका हूँ आपको पहले। लॉर्ड हेस्टिंग्स का एक नाम होता है मायरा या मोयरा या मायरा, इसका एक नाम होता है। अब जब ये लोग आते हैं उत्तराखंड में, उत्तराखंड में ब्रिटिश जो कंपनी होती है कब वो आती है? ये आती है अठारह सौ चौदह में। पढ़ा चुका हूँ पहले ही, अठारह सौ चौदह में ब्रिटिश कंपनी का यहाँ पर आगमन शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर आने के बाद ही अठारह सौ पंद्रह में अल्मोड़ा में अपनी विजय प्राप्त कर लेते हैं। अठारह सौ पंद्रह में ये लोग क्या करते हैं, अल्मोड़ा वाले क्षेत्र से गोरखों को भगा देते हैं और यहाँ पर अपनी सत्ता स्थापित कर लेते हैं। और जो लाल मंडी का जो किला रहता है, इसमें जो गोरखों का आधिपत्य रहता है, जब ये लाल मंडी किले को जीत लेते हैं उसके बाद इस लाल मंडी किले का नाम लॉर्ड हेस्टिंग्स के नाम पर, क्योंकि उस समय जो वहाँ का गवर्नर होता है ना भारत का, भारत का जो गवर्नर रहेगा वो कौन रहेगा? लॉर्ड हेस्टिंग्स ही रहेगा। तो क्या होता है कि जब ये लोग जीत जाते हैं इस किले को और उत्तराखंड वाले क्षेत्र को, यहाँ से गोरखों को भगा देते हैं, उसके बाद लाल मंडी किले का नाम ये लोग क्या रखते हैं? फोर्ट मायरा। तो ये रही थी लाल मंडी किले का जो नाम रहेगा उस नाम के पीछे की कहानी की फोर्ट मायरा इसका नाम कैसे पड़ा। हालांकि सब कुछ पढ़ा चुका हूँ आपको, चलिए आपका रिवीजन हो गया होगा। तो अगर ऐसा प्रश्न बनता है कि लाल मंडी किले का नाम फोर्ट मायरा किसके नाम पर पड़ा, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, लॉर्ड हेस्टिंग्स के नाम पर। फिर देखिए मल्ला महल, पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था और पूछा भी था मैंने कि तल्ला महल और मल्ला महल का निर्माण किसने करवाया था। किसी ने कमेंट ही नहीं किया। भाई क्या करते हैं आप लोग, वीडियो देखते हैं नहीं देखते हैं, मुझे तो समझ में नहीं आता है क्या चलता है। वीडियो आप लोग देखते हैं नहीं देखते हैं, कोई कमेंट नहीं कुछ नहीं। चलिए कोई बात नहीं, मेरा कोई घाटा नहीं है, मेरा काम पढ़ाने का है। तो देखिए मल्ला महल का निर्माण रुद्रचंद ने करवाया था। हालांकि पहले जो आयोग इसका उत्तर देता था कल्याण चंद दिया करता था, लेकिन अब परीक्षा वाणी में भी इसका उत्तर चेंज हो गया है। अगर आपने कल्याण चंद ही याद रख रखा है तो उसको काट दीजिए, इसका जो निर्माण करवाया था वो रुद्रचंद ने करवाया था। किसी किसी किताब में ये लिखा हुआ है मल्ला महल की जो नींव डाली थी वो कल्याण चंद ने डाली थी, बाद में इसका जो निर्माण कार्य है पूरा करवाया था रुद्रचंद ने करवाया था, लेकिन आयोग वर्तमान में इसका सही उत्तर रुद्रचंद ही मानता है। और तल्ला महल का निर्माण कौन करवाएगा, उद्योग चंद। चलिए ठीक है। उसके बाद देखिए नैथड़ा किला अल्मोड़ा में है, गोरखा कालीन इसको माना जाता है। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए बढ़ते हैं आगे, जरा पेज पलटा नहीं हमारा, हाँ चलिए ठीक है। तो बारह मंडल परगना कहाँ पर है, अल्मोड़ा में। चौगरखा परगना कहाँ पर है, अल्मोड़ा में। कभी कभी इन परगनों से संबंधित प्रश्न बन जाते हैं क्योंकि कुछ परगने रहते हैं ना महत्वपूर्ण रहते हैं। तो बारह मंडल परगना, चौगरखा परगना कहाँ पर हो जाएगा, अल्मोड़ा में। एक आता है लोटा कानून। देखिए अल्मोड़ा को स्वच्छ करने हेतु बनाया गया यह कानून था, मतलब कि जो लोटा कानून आप लोग समझ रहे होंगे, जो सुबह सुबह लोटा लेके निकलते हैं, तो अल्मोड़ा को स्वच्छ करने के लिए एक बनाया गया कानून था लोटा कानून। लोटा कानून का संबंध किस जनपद से रहेगा, तो ये रहेगा अल्मोड़ा से। चलिए ठीक है। फिर देखिए रैमजे इंटर कॉलेज, देखिए इस कॉलेज के जो अलग अलग डेट हमको मिलती है, अगर हम लोग परीक्षा वाणी की बात करें तो वहाँ पर इसकी डेट मिलती है 1870, अन्य किताबों में इसकी डेट मिलती है 1871, और मुझे भी इसका जो उचित उत्तर प्रतीत होता है वो 1871 ही प्रतीत होता है। तो यहाँ पर अब आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, जो भी आपके सामने ऑप्शन आ जाए। वैसे 1871 इसका सही उत्तर ज़्यादा माना जाता है, काफ़ी सारे किताबों में भी मैंने इसका उत्तर देखा 1871 ही देखा है। तो रैमजे इंटर कॉलेज अठारह सौ, रैमजे हेनरी रैमजे ने ही इसकी स्थापना की थी, तो 1870-71 में ही इसकी स्थापना होती है। शारदा मठ कहाँ पर है, अल्मोड़ा में। जरूरी बाजार, देखिए एक है जरूरी बाजार, अजीब सा इसका नाम है जरूरी बाजार, तो ये कहाँ पर हो जाएगा, रानीखेत में। फिर देखिए सेवन स्टोर नामक, सेवन स्टोन नामक सनसेट पॉइंट कहाँ पर है, तो चौबटिया अल्मोड़ा में है। रानी झील कहाँ पर है, ताड़ीखेत अल्मोड़ा में है। द्वाराहाट का प्राचीन नाम दोरा या दोराहाट, ये किसका हो जाएगा, दोराहाट या द्वाराहाट, द्वाराहाट का प्राचीन नाम। तड़ाग ताल कहाँ पर है, तो ये अल्मोड़ा में है। जल निकासी हेतु इसमें 5 सुरंगें बनाई गई हैं, तो ये प्रश्न महत्वपूर्ण रहेगा। उत्तराखंड की किस झील में या अल्मोड़ा की किस ताल में जल निकासी हेतु 5 सुरंगें बनाई गई हैं, तो तड़ाग ताल अल्मोड़ा की।
फिर देखिए उत्तराखंड की संस्कृत नगरी, उत्तराखंड की संस्कृत नगरी के रूप में प्रसिद्ध है तो यह अल्मोड़ा नगर। ये दोस्तों महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उत्तराखंड की संस्कृत नगरी के रूप में कौन सा नगर प्रसिद्ध है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अल्मोड़ा नगर। सिस्टर निवेदिता कॉटेज कहाँ पर है? तो सिस्टर निवेदिता कॉटेज कहाँ पर हो जाएगा? अल्मोड़ा में। कुमाऊं की सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है? तो कुमाऊं की सांस्कृतिक राजधानी अल्मोड़ा को कहा जाएगा और कुमाऊं और उत्तराखंड की संस्कृत नगरी भी अल्मोड़ा को ही कहा जाता है। तो दोनों ही क्वेश्चन याद रखने हैं, उत्तराखंड की संस्कृत नगरी और कुमाऊं की सांस्कृतिक राजधानी अल्मोड़ा है। चलिए ठीक है, पढ़ते हैं आगे। फिर देखिए राज्य में प्रथम पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट केंद्र की स्थापना अल्मोड़ा में होती है। वैसे देखिए मैं काफ़ी चीज़ें अल्मोड़ा की बता चुका हूँ आपको ब्रिटिश काल में, जैसे कि 1816 में अल्मोड़ा में, अल्मोड़ा में क्या होता है, अल्मोड़ा जेल की स्थापना होती है 1816 में। तो ऐसी चीज़ें अगर आपने नहीं पढ़ी है ना तो आप लोग ब्रिटिश काल पढ़िए, बहुत ही महत्वपूर्ण वो हमारी सीरीज चली थी, वहाँ से सब कुछ मैंने आपको वहाँ से क्लियर करवाया था। चलिए ठीक है, तो देखिए राज्य में प्रथम पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट केंद्र कहाँ खुलता है? अल्मोड़ा में इसकी स्थापना होती है। उत्तराखंड विकास संस्थान का गठन कहाँ कौन करता है? तो घनानंद पांडे के द्वारा किया जाता है। उत्तराखंड विकास संस्थान महत्वपूर्ण रहेगा कि उत्तराखंड विकास संस्थान का गठन किसने किया? घनानंद पांडे ने। हरिप्रसाद टमटा पारंपरिक शिल्प संस्थान की स्थापना देखिए अल्मोड़ा में होती है, कब होती है? 2016 में। गांधी कुटी देखिए, गांधी कुटी वैसे आपको पहले बता चुका हूँ लेकिन मैंने इसका स्थापना कुछ ऐसा कुछ बताया नहीं था। देखिए होता क्या है, उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी ने यहाँ पर तीन दिन निवास किया था ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। तो जहाँ पर इन्होंने निवास किया था ताड़ीखेत अल्मोड़ा में, जिस जगह पर इन्होंने निवास किया था ताड़ीखेत में, उस स्थान को गांधी कुटी के नाम से जाना गया। तो गांधी कुटी कहाँ पर है? ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी ने यहाँ पर तीन दिन तक निवास किया था। अल्मोड़ा किस भूकंप जोन में है? तो अल्मोड़ा देखिए जो है, जो अल्मोड़ा है वो भूकंप जोन पाँच में है, जोन पाँच में आएगा अगर प्रश्न ऐसा बनता है। देखिए यहाँ पर से मैंने उत्तराखंड के उत्तराखंड को दो जोन में बांटा गया है। कौन कौन से? यहाँ पर दो जोन आते हैं, कौन कौन से? जोन चार और जोन पाँच में। अब देखिए यहाँ पर से कुछ जनपद ऐसे हैं जिनको जोन चार में रखा गया है, कुछ जनपद ऐसे हैं कि जिनको जोन, जोन पाँच में रखा गया है। इनको याद करना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि अलग-अलग जोन में याद करना थोड़ा सा इसको डिफिकल्ट होता है। तो मैंने यहाँ पर से आपको याद करने की बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप इन चीज़ों को कभी नहीं भूलेंगे। देखिए सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि अल्मोड़ा किस जोन में है, तो जोन पाँच में। अब देखिए जोन चार में कौन कौन से हमारे जनपद आते हैं? देहरादून, टिहरी, उत्तरकाशी, नैनीताल और उधम सिंह नगर। इसको याद करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, इतना आपको याद रखना है। दे टी उन्हें, बस इतना आप लोग याद रखिए। दुनिया भर की चीज़ें आप लोग याद करते ही हैं तो इतना भी याद कर लीजिए। दे टी उन्हें याद रखिए, बस दे टी उन्हें। देखिए दे से देहरादून हो जाएगा, टी से टिहरी हो जाएगा, ऊ से उत्तरकाशी और उधम सिंह नगर हो जाएगा और न से क्या हो जाएगा? नैनीताल। ये सब किस में आ जाएंगे? जोन चार में आ जाएंगे। इतना आपको याद रखना है। और इतने सारे जनपद कहाँ याद करते फिरेंगे? देखिए ये याद होंगे ही नहीं, याद होंगे भी तो एग्जाम में भूल जाओगे, ऑप्शन देखते भूल जाओगे, तो इसलिए डे टी उन्हें याद रखिए। जोन पाँच में कौन कौन से आएंगे? चमोली, रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और चंपावत। इनको याद करने की ट्रिक पिच अरुच, बस पिच अरुच इतना याद रखिए, पिच अरुच बस।
पी से देखिए क्या हो जाएगा, पिथौरागढ़। चौ से क्या हो जाएगा, चमोली। और देखिए औ से क्या हो जाएगा, अल्मोड़ा। रू से रुद्रप्रयाग और चौ से चंपावत। बस इतना सा आपको याद रखना है। इतना क्यों याद करना है, जब हमारा इतने समय काम हो जाता है तो इतना क्यों याद, काम याद करना है हमको। तो बस जोन चार और जोन पाँच में जो जो जनपद उत्तराखंड में आते हैं भूकंप की दृष्टि से, ये आपको याद करना है, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। उसके बाद देखिए राज्य में, राज्य के शीतकालीन वर्षा वाले जिले कौन कौन से हैं, तो ये आपको याद करना है। चार जनपद राज्य के शीतकालीन वर्षा वाले हैं, अल्मोड़ा, टिहरी, पौड़ी, देहरादून। मुख्यतः हैं, वैसे तो अनेक जगह होती है, लेकिन जो मुख्यतः हम लोग बात करते हैं अल्मोड़ा, टिहरी, पौड़ी और देहरादून में। अल्मोड़ा में ब्रह्माकुंड कहाँ पर है, तो अल्मोड़ा में एक ब्रह्माकुंड है, वो कहाँ पर है, जागेश्वर में। वैसे ब्रह्माकुंड राज्य में अन्य अनेक जगह हैं, एक ही जगह नहीं है, अनेक जगह हैं। फिर देखिए नाट्य कला के विकास हेतु रंगमंडल की स्थापना कहाँ कहाँ की गई है राज्य में, तो देहरादून और अल्मोड़ा में नाट्य कला के विकास हेतु रंगमंडल की स्थापना की गई है। दो जगह की जाएगी, देहरादून और अल्मोड़ा में रंगमंडल की स्थापना दो जगह, कहाँ कहाँ पर, देहरादून और अल्मोड़ा में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए उत्तरकाशी तथा गेवाड़ क्षेत्र अल्मोड़ा को कहा जाता है रंगीलो बैराट। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों प्रश्न है कि गेवाड़ क्षेत्र या रंगीलो बैराट किसे कहा जाता है। डायरेक्ट दोस्तों एग्जाम में ऐसा प्रश्न बनता है कि रंगीलो बैराट किसे कहा जाता है, तो देखिए गेवाड़ क्षेत्र को, अल्मोड़ा का गेवाड़ क्षेत्र और उत्तरकाशी को रंगीलो बैराट कहा जाता है। उसके बाद देखिए राज्य में लोकसभा की पांच सीटों में से अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित सीटें कितनी हैं, तो देखिए राज्य में पांच सीटें लोकसभा की हैं और तीन सीटें राज्यसभा की हैं। बार बार दोस्तों एग्जाम में प्रश्न आते हैं, बच्चे पाँच तीन में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो पांच सीटें रहेंगी लोकसभा के लिए, जिसमें से एक सीट आरक्षित रहती है अल्मोड़ा के लिए, अनुसूचित जाति के लिए। याद रखनी है आपको कि राज्य में लोकसभा की पांच सीटों में से अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित सीट कितनी है, तो मात्र एक ही सीट आरक्षित है पांच सीटों में से, वो कौन सी है, अनुसूचित जाति के लिए अल्मोड़ा वाली सीट है। अगर प्रश्न बनता है कि राज्यसभा की कितनी सीटें हैं उत्तराखंड में, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, तीन सीटें हैं, लोकसभा की पांच सीटें हैं। फिर देखिए राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम ऋण जमा अनुपात वाले जिले कौन कौन से हैं, तो सर्वाधिक हो जाएगा उधम सिंह नगर और सबसे कम कौन सा हो जाएगा अल्मोड़ा। ये भी आपको याद रखना है। राज्य में सर्वाधिक ऋण जमा अनुपात वाला जिला कौन सा है, उधम सिंह नगर, और राज्य में सबसे कम ऋण जमा अनुपात वाला जनपद कौन सा है, अल्मोड़ा। फिर देखिए Nanda Devi centre of excellence for handloom and natural fibre स्थापित है, तो ये अल्मोड़ा में है। वैसे मिक्स क्वेश्चन ज़्यादा हो गए हैं अल्मोड़ा जनपद में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं ना अल्मोड़ा जनपद में, बहुत सारी चीज़ें हैं, इसलिए ये चीज़ें ज़्यादा हो रही हैं यहाँ पर, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब आपको याद हो जाएंगी, बार बार रिवाइज करेंगे, दो तीन बार पढ़ेंगे, सब याद हो जाएगा। पंचाचूली भवन कहाँ पर है, तो ये भी अल्मोड़ा में है। कुमाऊं इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ पर है, द्वाराहाट अल्मोड़ा में है। कोठार बांध देखिए इंपॉर्टेंट है, कोठार बांध कहाँ पर है, तो ये अल्मोड़ा में है, कोसी नदी पर है। इसकी ऊंचाई कितनी है, 155 मीटर। और देखिए परीक्षावाणी में लिखा हुआ है कि सर्वाधिक जल धारण क्षमता वाला यह बांध है, कौन सा, कोठार बांध। जो कोठार बांध रहेगा ये सर्वाधिक जल धारण क्षमता वाला बांध रहेगा, कोसी नदी अल्मोड़ा पर है, इसकी ऊंचाई याद रखेंगे 155 मीटर। उसके बाद देखिए ये मिट्टी काफर वाला बांध है, चलिए ठीक है। उसके बाद देखिए बिनसर वन्यजीव विहार, देखिए सात वन्यजीव विहार उत्तराखंड में हम लोग पढ़ ही चुके हैं, छः शायद हम लोग पढ़ चुके हैं, ये हमारा सातवां ही होगा आज। तो सात हम छः हम लोग पढ़ चुके हैं, आज हमारा सातवां है। बिनसर वन्यजीव विहार कहाँ पर है? अल्मोड़ा में है। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ अट्ठासी में होती है। सैंतालीस दशमलव जीरो सात वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। देखिए जो वन्यजीव विहार हैं और वन्य जो राष्ट्रीय उद्यान हैं उत्तराखंड में, उन सबको हम लोग पढ़ेंगे एक सीरीज के माध्यम से। जो जो हमारे ज़िले में आ रहे हैं उनको तो हम लोग पढ़ ही रहे हैं, बाद में एक इनकी इंडिविजुअल वीडियो और बनेगी जिसमें हम लोग इनको इकट्ठा ही सब हम लोग इनको पढ़ेंगे, अलग अलग नहीं, और भी आसानी से आपको और भी बेहतर तरीके से आपको समझ में ये चीज़ें आएंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी समाप्त होती है और इसी के साथ ही अल्मोड़ा ज़िले का आपका अंतिम हमारा ये भाग था, यानी कि दूसरा जो भाग था आपका अल्मोड़ा ज़िले का समाप्त हुआ। और देखिए वैसे तो मैं चाहता अल्मोड़ा जनपद की तीन या चार वीडियो बन सकती थी, लेकिन मैंने थोड़ा वीडियो का टाइम बढ़ा दिया, चालीस पचास मिनट की बना दी और दो पार्ट्स में अल्मोड़ा को मैंने ख़त्म कर दिया। वैसे चार पार्ट बनते अल्मोड़ा के, अगर मैं चाहता तो अल्मोड़ा के चार पार्ट में बना सकता था, लेकिन मैंने आपका समय बचाने के लिए और जल्दी ही इस जिला सीरीज़ को समाप्त करने के लिए मेरी यही कोशिश है कि एक ही वीडियो में अधिक अधिक मैटर आपको दूं और इस जिला सीरीज़ को जल्दी ही समाप्त कराऊं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नई जिले में। इस प्रकार से हमारे आज आठ जनपद कंप्लीट हो गए हैं, अब हमारे पाँच जनपद बचेंगे जिनको भी हम लोग जल्दी ही कवर कर लेंगे। तो दोस्तों हमारे Facebook page से आप लोग जुड़ जाइए, जहाँ से आपको नई नई जानकारियाँ मिलती रहती हैं, कोई नई विज्ञप्ति आई हो, कोई एग्जाम डेट हो या कोई क्वेश्चन हो या वीडियो के संबंध में कोई जानकारी हो, सब कुछ वहाँ से मैं अपडेट करता रहता हूँ। व्हाट्सअप नंबर ही मैंने आपको दे रखा है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कोई परेशानी हो, कुछ शेयर करना हो तो आप लोग मुझसे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए ताकि मुझे पता लगता रहे आपको वीडियो पसंद आ रही है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और एक बेल आइकन का बटन होता है उसको प्रेस कर दिया कीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो वीडियो के संबंध में, जैसे ही वीडियो अपलोड होती है आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।